सो हेलो दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा जैसा अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वैसी video आप किसी भी सॉन्ग के ऊपर कैसे बनाएंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से आप ये वाली video को बना सकते हैं अपने फ़ोटो के साथ और जो भी चाहो उस वाले सॉन्ग के साथ। तो video को प्रोसेस को पूरा कंप्लीट जरूर से देखें और साथ ही अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है channel को सब्सक्राइब भी जरूर से करें ताकि जब भी हमारी कोई नई video आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज के video को शुरू करते हैं। तो इस वाली video को एडिट करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी जो हमारी जो lyrics है वो lyrics की इमेज को आपको एडिट करना होगा और अपनी फ़ोटो को भी वहाँ पे ऐड करना होगा। तो उसके लिए आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। अगर आपके पास पिक्सल लैब एप्लीकेशन नहीं है तो उसका आपको प्ले स्टोर पर बड़ी ही आसानी से आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए और फिर ओपन कर दीजिए। ओपन कर लीजिए पिक्सल लैब को। पिक्सल लैब को ओपन करने के बाद आपको मेरी एक इमेज की ज़रूरत होगी जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है। तो इस इमेज को आप डाउनलोड कीजिए और यहाँ पर ऐड करेंगे। ऐड करने के आपको क्या करना है, पहले तो ये जो न्यू टेक्स्ट है उसको यहाँ से आपको हटाना होगा, तो इस पर क्लिक करके डिलीट कर लीजिए। इसके बाद तीन डॉट के ऑप्शन पर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर आपको यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी पे जाना है और ये चैट वाली मैंने एक इमेज दी है, उस इमेज को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करके ऐड कर देना है। तो आपको इस वाले इमेज को लेना है, इसका लिंक मैंने डायरेक्ट लिंक ही दिया हुआ है तो आपको मिल गया होगा डिस्क्रिप्शन से, उसको आप डाउनलोड करके ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद राइट के आइकन पे आप क्लिक करोगे तो इस तरह से आएगी। अब देखिए यहाँ पे पूरी ब्लैंक है, इसमें कोई भी lyrics लिखा नहीं है, आपको लिखना होगा और साथ ही अपनी फ़ोटोज़ को यहाँ पर ऊपर की तरफ ऐड करते जाना चाहिए, जितने भी lyrics है उतनी फ़ोटो को ऐड करनी है। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, आपको क्या करना है, पहले इस वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे, ये हंड्रेड परसेंट है, इसको आपको ज़्यादा करना होगा। इस तरह से आप दोनों उंगली से जूम कीजिए, ज़्यादा हो जाएगा। और सबसे पहला जो है वहाँ पे आपको आना है, इस तरह से ऊपर तरफ आ जाइए फर्स्ट वाले पे, और फिर यहाँ पे एक बार फिर से यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। ओके, अब यहाँ पर हमें lyrics को लिखना है, तो lyrics को लिखने से पहले हम फोटो को ऐड करेंगे। तो फोटो को कैसे ऐड करते हो देख लीजिए, प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए, फ्रॉम गैलरी पे जाइए और जो भी फोटो आप ऐड करना चाहते हैं उस फोटो को सिलेक्ट कीजिए। फोटो को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर थ्री बाई फोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है एक बार, और फिर अच्छे से एडजस्ट कीजिए और राइट के आइकन पे क्लिक कीजिए। फोटो काफ़ी बड़ी आएंगी तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिटिंग के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा रिलेटिव साइज का, यहाँ पे आइए और साइज को आपको 66 करना है। जितनी भी फोटो आप ऐड करेंगे सभी की साइज आपको 66 ही रखनी है, ठीक है, ताकि सभी फोटो एक जैसी दिखाई दे। इसके बाद आपको इसको एडजस्ट करना होगा पोजीशन को, तो यहाँ पे पोजीशन पे जाइए इसको वन कर लीजिए, वन पी एक्स, और यहाँ से आप आसानी से इसको आप एडजस्ट कर सकेंगे, ठीक है। एकदम परफेक्ट आपको जो lyrics की जो Message Box है उसके एकदम एग्जैक्ट ऊपर रखना है। उसके बाद यहाँ से आना है स्टॉक पे, स्टॉक पे आने के बाद इसको एनेबल करना है और ये जो कलर है उसी कलर को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से आप थोड़ा स्क्रॉल कीजिए तो ये कलर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, ये वाला कलर को सिलेक्ट कीजिए, राइट के आइकन पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारी इमेज कंप्लीट हो चुकी है। इसी तरह से आप बाकी इमेजेस को आप ऐड कर सकेंगे बड़ी ही आसानी से। तो एक और आपको ऐड करके दिखाता हूँ, ठीक है। कोई भी इमेज को आप सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पर थ्री बाई फाइव के थ्री बाई फोर के ऑप्शन पर सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ से एडिटिंग पे आके रिलेटिव साइज पे जाइए, सिक्सटी सिक्स इसकी साइज अप कर लीजिए, सिक्सटी सिक्स। फिर राइट के आइकन पे क्लिक कीजिए, इसको यहाँ से आप स्क्रॉल करके भी इसका भी आप ले सकते हो। उसके बाद इतना लाने के बाद पोजीशन पे जाइए, वन पी एक्स कीजिए और अच्छे से इसकी आप पोजीशन को सेट कीजिए, ठीक है। और इतना करने के बाद इसके स्ट्रोक पे जाना है, यहाँ से स्ट्रोक पे आइए, स्ट्रोक को इनेबल कीजिए और कलर में जो हमने पहले वाली फ़ोटो में लिया वही कलर आपको सभी फोटो में लेना है और राइट वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर अगर आप नीचे फ़ोटो ऐड करना चाहते हो तो वो कैसे करना है, तो देखिए इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना होगा इमेज को। तो यहाँ पर इस वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे पहले, ठीक है, जहाँ पर भी आपको नीचे लेके आना है तो इस वाले बटन पे आप क्लिक कीजिए। अब यहाँ से इसको इस तरह से आप आसानी से स्क्रॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ले लीजिए, हमें यहाँ पे फ़ोटो ऐड करनी है तो यहाँ तक ऊपर लेंगे, उसके बाद इसको फिर से हम सिलेक्ट कर लेंगे। अब प्लस के आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पे जाके जो भी फोटो ऐड करनी है वो हम सारी फोटो जैसे पहली दो फोटो ऐड की वैसे कर लेंगे, ठीक है। एकदम नीचे तक भी आप इस तरह से आप कर सकते हो। ओके, इतना करने के बाद आपको क्या करना है, हमें यहाँ पे फ़ोटो सभी को ऐड करने के बाद फिर से आपको इस वाले बटन पे ही क्लिक करना होगा, फिर से ऊपर की तरफ आना है और हम lyrics ऐड करेंगे, ठीक है। बाकी फ़ोटो मैं ऐड नहीं करूँगा, video काफ़ी लंबी हो जाएगी। आपको सभी फोटो को ऐड करना है। फिर यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे न्यू टेक्स्ट को लेके आना है। इस तरह से ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके न्यू टेक्स्ट को लेके आइए। ओके, ये आ चुका है। इसके बाद इसके ऊपर आपको क्लिक करना है दो बार, इसको हटा दीजिए। अब आपकी जो भी सॉन्ग पे आप video बनाना चाहते हैं उस सॉन्ग के lyrics को लिखना है। आप चाहो तो किसी वेबसाइट से, जो lyrics की वेबसाइट होती है वहाँ से कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो, या तो अपने हिसाब से जो भी सॉन्ग में बज रहा है वो सुन के यहाँ पर आप लिख भी सकते हो, ठीक है। ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आपको जो भी अच्छा लगता है, जो भी आसान लगता है वो आप कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे इस तरह से lyrics को लिख देता हूँ। ओके, lyrics को लिखने के बाद ओके करना है। ओके करने के बाद काफ़ी बड़े lyrics यहाँ पे हो गए, तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको आगे आना है साइज पे। साइज पे आने के बाद इसकी साइज़ आपको कम करनी होगी। तो साइज देखिए जितनी भी आपको जो lyrics लिखे है वो यहाँ पे आ जाए। अभी देखिए इसको हमको और भी ज़्यादा बड़ा करना होगा, पहले मैं इतना रख लेता हूँ। अभी हमें यहाँ पे जाएंगे और इसको थोड़ा और जूम कर लेंगे ताकि हमको अच्छे से दिखाई दे, ठीक है। अब इसको नीचे लेके आएंगे। अब आपको अच्छे से देखना है, जो आपके lyrics है वो अच्छे से Message Box के अंदर आ जाना चाहिए, भले अच्छे नहीं दिखाई दे रहे हो, ठीक है, फिर भी आप अच्छे से ले लीजिए।
जैसे कि देखिए अभी एकदम परफेक्ट दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, जब हम इसको इमेज को सेव करेंगे तब ये एकदम परफेक्ट ही दिखाई देगा, ठीक है। तो इस तरह से पहले इसको एडजस्ट करके रख लीजिए एकदम बीच में। इतना करने के बाद यहाँ पे इस वाले में हमें ऐड करना है, तो फिर से हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो और सीधा आप यहाँ पे इसको ले सकते हो, या तो आप न्यू टेक्स्ट भी आप कर सकते हो, जो भी आपको सही लगे, ठीक है। यहाँ पे लेके आने के बाद एडिट टेक्स्ट पे जाइए, दो बार क्लिक करके ये जो लिखा है इसको यहाँ से हटा दीजिए। सॉन्ग में आगे का जो भी कुछ lyrics बचता है वो आपको लिखना है या तो कॉपी पेस्ट करना है, अपने हिसाब से जो भी सही लगे वो कीजिए और ओके कीजिए। अब यहाँ पर जो lyrics आप लिखोगे उसको आपको ब्लैक रखना है, ठीक है। ऊपर वाले पे आप वाइट रखोगे, यहाँ पर आप ब्लैक रखोगे और पोजीशन को आप इस तरह से भी आप अच्छे से वन पी एक्स करके आसानी से अच्छे से एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे इसको किया वैसे इसको भी हम करेंगे। तो यहाँ पे हम कलर पे आएंगे और इसके कलर को जैसा कि मैंने आपको बताया इसको हम ब्लैक कलर में रखेंगे। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमारे दो lyrics हो चुके हैं। अब नीचे लिखने हैं तो जैसे हमने फोटो में किया वही करेंगे। क्या करना है, ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब इसको इस तरह ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेंगे। ओके, यहाँ से हम इसको ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हो चुका। फिर से हम यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आप इसको चाहो तो यहाँ पे क्लिक करके इसका कॉपी बना के भी नीचे ले सकते हो, या पर न्यू टेक्स्ट भी आप यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको जो भी आसान लगता है वो आप कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो जो भी आप न्यू टेक्स्ट को आप ऐड करोगे वो ऊपर की तरफ ही आएंगे, तो उसको आपको नीचे लेके आना होगा। तो कैसे लाएंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए कॉपी पेस्ट करना तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और ये जो है व्हाइट कलर वाला यहाँ पे होगा, इस पर आप क्लिक कीजिए तो ये इस तरह से ब्लू कलर में हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे ब्लू कलर की लाइन आएगी। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। अब आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ से आना है पोजीशन पे। पोजीशन पे आने के बाद इसको पूरा बढ़ा दीजिए और यहाँ से इस वाले बटन पे क्लिक करते जाए तो ये देखिए इस तरह से नीचे आ जाएगा। ओके, यहाँ पे आ चुका है। इसको आपको लेके आना है जो आपका Message Box है उसके अंदर, ठीक है। इसको आप इस तरह से बढ़ा के कम करके भी आसानी से इस तरह से आप कर सकते हो। तो ये एकदम बीच में ले लीजिए और फिर इसके ऊपर दो बार क्लिक करेंगे, क्योंकि हमें इसको एडिट करना होगा। दो बार आप क्लिक कर लीजिए इसके ऊपर और ये जो लिखा उसको हटा दीजिए और सॉन्ग में आगे जो भी कुछ बचा वो आप लिख दीजिए। इसी तरह से आपको ये ब्लैक वाला भी यहाँ पे लेके आना है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, इसका आप कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको नीचे आना है पोजीशन पे, ठीक है, क्योंकि ये ऊपर की तरफ आएगा। पोजीशन पे जाके इसको आप इस तरह से नीचे ले लीजिए, एक एक बार इस तरह से क्लिक करते जाइए तो नीचे आ जाएगा। और जैसे यहाँ पे आ जाए इसको आपको दूसरे वाले Message Box में इस तरह से रख देना है और इसको वन पी एक्स करके अच्छे से आप एडजस्ट भी कर सकते हो, ठीक है। दो बार क्लिक कर लीजिए। अब इसको एडिट करने के लिए आपको इसको दो बार क्लिक करना होगा और फिर एडिट कर लीजिए, ठीक है। आगे के जो भी lyrics है वो आप कर सकते हो बड़ी ही आसानी से इस तरह से आप। ये देखिए मैंने इस तरह से कर लिया है। तो अब आपको नीचे जितनी भी आपको Message Box है सभी में आपको सेम यही प्रोसेस करते जाना है और इसको जो लिखा होगा उसको हटा के आगे का जो सॉन्ग है उसको एडिट करते जाना है और पूरी आपको इमेज कंप्लीट बना के यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करना है तो पूरी इस तरह से आपकी दिखाई देगी, ठीक है।
मैं यहाँ पे ज़्यादा नहीं करूँगा, ज़्यादा करूँगा तो काफ़ी वीडियो लंबी होगी। आपको अपने हिसाब से आप बाकी सारे lyrics आप लिख दीजिए। I hope आप समझ गए होंगे। उसके बाद इमेज को सेव करना है। तो सेव करते वक्त आपको एक सेटिंग ध्यान रखना है, सेव पे जाइए, सेव एज इमेज पे जाइए। यहाँ पर जो क्वालिटी है वहाँ पर आपको इसके डायमेंशन में अल्ट्रा करना होगा, ठीक है। डायमेंशन जो है उसको आपको अल्ट्रा करना होगा। अगर आप नहीं करोगे तो जो lyrics है वो दिखाई नहीं देंगे। तो अल्ट्रा कीजिए और उसके बाद सेव कीजिए। इमेज को सेव करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है।
अब बैक आने के बाद आपको रिसेंट एप्लीकेशन जहाँ से आपको दिखाई देते हैं उस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से पिक्सल ऐप को आपको क्लोज करना होगा, ठीक है। यहाँ से क्लोज कीजिए। अगर आप क्लोज नहीं करोगे तो फिर से जब आप ओपन करो तो वही प्रोजेक्ट फिर से ओपन होता रहेगा, ठीक है। तो क्लोज कर लीजिए।
अब video में आगे प्रोसेस करने के लिए आपको मेरे कुछ मटेरियल्स चाहिए होंगे। तो मटेरियल्स के लिए आपको मेरी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के All materials वाले लिंक पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे गूगल सर्च की पेज ओपन होगी। यहाँ पर आपको एक आर्टिकल मिलेगा। आर्टिकल का टाइटल है image with chat lyrics video editing it's real tech friends. तो इस वाले आर्टिकल को आपको ओपन करना है। इस आर्टिकल के अंदर इस video से रिलेटेड सारे मटेरियल्स आपको मिल जाएगा। अगर डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत होती है तो how to get my materials की video आप देख लीजिए। उसके बाद पिक्सल ऐप को फिर से ओपन कीजिए। यहाँ से न्यू टेक्स्ट को हटा दीजिए। फिर यहाँ पर प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए, फ्रॉम गैलरी पे जाइए। मैंने एक प्रोफाइल की इमेज की पीएनजी दी है, उस पीएनजी को आपको ऐड करना है। तो इस इमेज को सिलेक्ट करना है, राइट के आइकन पे क्लिक करना है। इस तरह से आएगी। इसको आप इस तरह से बड़ा कर लीजिए। बड़ा करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पे जाना है और जो भी आप प्रोफाइल फोटो ऐड करना चाहते हैं उस फोटो का पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। और फोटो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से राउंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, कोने पे है राउंड, उस पर क्लिक कीजिए और इस तरह से अच्छे से पूरा राउंड कर लीजिए। फिर राइट के आइकन पे क्लिक कीजिए। अब इसकी साइज को आपको छोटी करनी है। यहाँ पे देखिए जो प्रोफाइल है उसकी ही साइज के जितना इसको आपको करना होगा, तो उसकी साइज के जितना आप कर लीजिए और अच्छे से उसके ऊपर आप लगा दीजिए। यहाँ पे प्रोफाइल फोटो आ चुकी है। अब आपको यहाँ पे नाम ऐड करना है। ओके, नाम ऐड करने के लिए आप ए वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट आएगा, उसके बाद दो बार आप क्लिक कीजिए और जो भी आप नाम यहाँ पे ऐड करना चाहते हो, जो भी आप दिखाना चाहते हो अपने video में, वो नाम आप यहाँ पे लिख दीजिए। इसके बाद ओके कर लीजिए। अब इस नाम को आपको यहाँ पर रख देना है, ठीक है। साइज आप यहाँ से आप इसकी साइज को सही छोटी कर सकते हो यहाँ से, तो आपको साइज जितनी रखनी है उतनी रख दीजिए। राइट के आइकन पे क्लिक कर लीजिए, इस तरह से नाम आ जाएगा। और यहाँ पर अच्छे से सेट करने के बाद बैकग्राउंड ऑप्शन पे आइए, ट्रांसपेरेंट कर लीजिए और यहाँ से इस इमेज को आप सेव एज इमेज करके सेव कर लीजिए। ओके, तो यहाँ पर इतना काम कर लीजिए। यहाँ से डायमेंशन में चाहो तो आप इसको अल्ट्रा या तो फिर वेरी हाई भी कर सकते हो, ठीक है, ताकि आपकी जो इमेज होगी एकदम क्लियर आएगी। और इसको इमेज को सेव करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको अपने mobile फ़ोन में Alight Motion application को ओपन करना है। तो Alight Motion को ओपन करने से पहले यहाँ पर आपको मेरे XML Preset को अपने Alight Motion में इंपोर्ट करना होगा। ओके, तो इंपोर्ट करना अगर आपको नहीं आता है तो कैसे इंपोर्ट करते हैं उसका मैंने अलग से video बनाया है, how to import XML preset Alight Motion, जिसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उस video को देख के मेरे XML Preset को अपने Alight Motion में इंपोर्ट कर लीजिए। इंपोर्ट करोगे फिर अपने प्रोजेक्ट पे आओगे तो फर्स्ट नंबर पे ही आपको ये वाला XML Preset यहाँ पे ऐड हुआ दिखेगा। इसको ओपन करना है। यहाँ पर आपको एक ग्रुप मिलेगा, ग्रुप पे क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पे जाना है। यहाँ पर आपको तीन लेयर मिलेगी, एक है यहाँ पे कीबोर्ड की, दूसरी है प्रोफाइल की। तो पहले प्रोफाइल वाली लेयर पे क्लिक कीजिए।
कलर एंड फिल पे जाइए, यहाँ पे स्टार पे आइए और यहाँ पे एक लेयर मिलेगी, इस पर क्लिक करना है और जो भी प्रोफाइल फोटो अभी आपने बनाई पिक्सल लैब से उस फोटो को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर राइट प्लस के आइकन पे क्लिक करना है तो वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। ऐड होने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद आपको कीबोर्ड वाले लेयर पे क्लिक करना है, कलर एंड फिल पे जाना है, स्टार पे जाना है, ये इस लेयर पे क्लिक करके कीबोर्ड को सिलेक्ट कर लेना है। अब कीबोर्ड को ऐड करने के बाद अब यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक और प्रोजेक्ट, आपको एक और ग्रुप मिलेगा, इस वाले ग्रुप पे जाना है, एडिट ग्रुप पे जाना है। एडिट ग्रुप पे आने के बाद यहाँ पर आपको दो लेयर मिलेगी, इसमें आपको एक और लेयर ऐड करनी है साउंड की। तो जिस भी साउंड पे आपने, जिस भी lyrics की आपने इमेज बनाई उस साउंड को ऐड करना होगा। प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए, ऑडियो पे जाइए और जो भी सॉन्ग की आपने इमेज बनाई है उस वाले lyrics वाले सॉन्ग को यहाँ पर ऐड कीजिए। सॉन्ग को ऐड करने के बाद आपको यहाँ से देखिए आगे आना है और जितने भी lyrics आपने लिखे हैं उतने आगे आके आगे का सॉन्ग आपको कट करना होगा। तो यहाँ पे सॉन्ग के एंड वाले पॉइंट पे जाइए और यहाँ पे लेयर पे क्लिक करके कट कर लीजिए। फिर स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाइए। फिर से आने के बाद अब आपको चैट lyrics वाली लेयर पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से कलर एंड फिल पे क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको फिर से स्टार वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस वाली इमेज पे क्लिक करना है और जो भी lyrics की इमेज आपने बनाई है पिक्सल लैब से अपनी फ़ोटो के साथ उस इमेज को सिलेक्ट कीजिए। तो जैसे आप सिलेक्ट करोगे कुछ इस तरह से इमेज आएगी। इस वाले लेयर पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाना है क्योंकि इमेज को मैं ऊपर की तरफ लेके आना है। तो यहाँ से इस तरह से सिलेक्ट करके मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाइए। मूव एंड ट्रांसफॉर्म ऑप्शन पे इसको ओपन कीजिए। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट वाले पॉइंट पे रहना है, प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको दो से तीन पॉइंट तक आगे आना है, जैसे कि इतना, ठीक है, इतना आगे आइए। अब आपको क्या करना है, इसको ऊपर की तरफ लेके आना, जाके आपका फर्स्ट lyrics दिखाई दे उतना ऊपर लेके आ जाए, जैसे कि ये है। ओके, इसके बाद अब आपको यहाँ से थोड़ा सा आगे आना है, ठीक, एक पॉइंट या दो, एक या दो पॉइंट आगे आइए। अब इसको प्ले कीजिए। प्ले करने के बाद ये जो भी कुछ आपने लिखा है वो जहाँ पे ख़त्म होता है वहाँ पे रुकना है। रुकने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक करना है यहाँ पे। उसके बाद फिर से आपको दो तीन पॉइंट आगे जाना है। आगे आने के बाद अब आपको दूसरे lyrics वाले इमेज को लेके, जैसे कि दूसरा जो Message Box है उसको लेके आना है इस तरह से। ओके, इतना लाने के बाद अब आपको फिर से एक पॉइंट आगे आना है। आगे आने के बाद इसको प्ले करेंगे। अब ये जो लिखा है वो जहाँ पे भी खत्म होगा वहाँ पर आपको रुक जाना है। रुकने के बाद फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है और फिर फिर से आपको यहाँ से दो पॉइंट तक आगे आना है। आगे आने के बाद अब यहाँ से इसको आप ऊपर की तरफ लेके जाइए और आगे का जो lyrics दिखाई दे उतना आपको इसको ऊपर लेके आना है। यहाँ ये जो आगे है, इसके बाद फिर से एक पॉइंट आगे आइए, इसको प्ले करेंगे। प्ले करने के बाद यहाँ जो लिखा है ये जहाँ पे खत्म होगा वहाँ पे रुकेंगे और सेम प्रोसेस आपको करते जाना है, ठीक है। इस तरह से आपने जितनी भी lyrics लिखे इसी तरीके से आपको ऊपर लेके आना है। यही प्रोसेस आप करते जाइए, जितनी भी इमेज और lyrics आपने लिखी है सभी में कर लीजिए। उसके बाद आपकी ये video एकदम परफेक्ट कंप्लीट बनकर तैयार होगी। आपको सिर्फ यहाँ पे कर्व ऐड करना था। फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे ये लेयर पे जाइए और ये जो दो आपने ऐड किए हैं की, की फ्रेम, उसके बीच में आना है यहाँ पे और यहाँ पे कर्व पे जाना है। इसको ऊपर रखना है और इसको यहाँ पर थोड़ा इस तरह से नीचे रखना है।
ओके, इतना करने के बाद तीन डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, कॉपी कर्व कीजिए, फिर से तीन डॉट पर कीजिए और copy, paste curve to all key frame पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पर आपकी पूरी वीडियो एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगी। यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद जब इसको आप यहाँ से पूरा बैक आकर प्ले करोगे तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपकी पूरी वीडियो एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएगी। अब आपको यहाँ से वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। जैसे एक्सपोर्ट करोगे वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से करें।